Hi guys welcome और welcome back to my YouTube channel कैसे हो आप सब लोग? I hope you all are doing great तो मैं आप लोगों को स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे एक नया वीडियो के साथ। सो, अभी मैं जा रही हूँ नायका स्टोर बिकॉज़ मुझे कुछ ख़रीदना था अपने लिए नायका स्टोर से। तो नायका स्टोर पे ख़रीदने के बाद now I am going back home और घर पे कुछ और काम है मेरा तो जल्दी जा रही हूँ घर वापस। और जाते जाते मैं अपने कैट्स के लिए ये कैट फ़ूड ख़रीद रही हूँ बिकॉज़ मेरा जो कैट्स है वो लोग you know बस ये ग्रेवी ही लेते हैं और कुछ नहीं खाते हैं ये लोग। तो ये मिक्स करके देती हूँ विस्कास के साथ, कैट फ़ूड है जो विस्कास वो मिलते हैं उसके साथ मैं देती हूँ मिक्स करके। और नायका स्टोर से मैंने ये शीट मास्क लिए थे। जब भी मैं नायका स्टोर जाती हूँ तो I always get this sheets because ये जो आप पाँच खरीदते हो तो आप लोगों को पाँच फ्री में मिलता है which is very good deal. और ये मुझे मिला फ्री में जो है एटोडर्म का ये क्रीम है जो ये मुझे मिला एकदम फ्री में। And this vitamin C I always use this vitamin C जो ख़त्म हो गया था। And the most important thing is this COSRX का पावर एसेंस जो मैं हमेशा यूज़ करते आ रही हूँ और ये ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया था। ये वाला सीरम है, ये बहुत ही ज़्यादा मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा हुआ है। मेरी स्किन का जो टेक्सचर है इसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हुआ है। So now I am packing our clothes. मेरा हस्बैंड और मैं हम कहीं जा रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं just for few days, but we are not going for any vacation. तो यहाँ पे मैं अपना कपड़ा फोल्ड करके यहाँ पे रख रही हूँ and my husband is also there to help me for the packing and all. और मुझे बस ये कपड़ा फोल्ड करके यहाँ पे रखना है और मेरा हस्बैंड है वो डालेंगे लगेज के अंदर बिकॉज़ कभी भी हम बाहर जाते हैं, कहीं घूमने जाते हैं तो हम दोनों साथ मिलके पैकिंग करते हैं। और इस बार मैं ज़्यादा कपड़े लेके नहीं जा रही हूँ, जस्ट फॉर फोर डेज़, बस इतना मेरे लिए काफ़ी है। I am not good at packing and all. और मेरा हस्बैंड है वो बहुत ही अच्छी तरह से कपड़ा फोल्ड करके you know इस तरह से ठीक करके अंदर लगेज पे रख देते हैं। जब मैं करती हूँ तो मैं मैं थोड़ा सा मेस कर देती हूँ which is not good at all. Whereas my husband is very good at it. Uh, वो कपड़ा पैकिंग करना, he is very good at packing and you know folding clothes, organizing things बहुत अच्छी तरह से करते हैं। तो हाँ, अभी मॉर्निंग भी हो चुकी है और यहाँ पे मेरा ये कैट बैठी हुई है, इसका नाम है मिनी। ये यहाँ पे बैठ के हमेशा you know बाहर का नज़ारा देखते रहे हैं। बर्ड्स, जो ये ट्रीज़ है ना यहाँ पे, वो ट्रीज़ में बहुत ज़्यादा एनिमल्स आते रहते हैं, लाइक स्क्विरल्स, बर्ड्स बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, तो वो देखते रहते हैं इन लोगों को। So now we are ready to go क्योंकि अभी जो Sikkim का सिचुएशन है बहुत ही ज़्यादा वर्स्ट सिचुएशन है, क्योंकि यहाँ पे फ्लड आया था, आप लोगों को तो पता ही होगा। तो because of this flood so many people have lost their lives and most of the people have lost their houses, their properties. और इसीलिए यहाँ का जो रोड्स है वो भी अभी डैमेज है। तो जब हम Siliguri जाते थे, गैंगटोक से Siliguri जब जाते थे, यहाँ का जो रोड है, बीच का जो रोड वो ही नहीं है, रोड पूरा डैमेज हो चुका है। तो इसीलिए We have to take another route for that so it's going to take a long I think it took us around seven hours to reach Siliguri from Gangtok पर रोड में कोई ऐसा दिक्कत नहीं हुआ, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। रोड वाज वेरी गुड और वहाँ पे कोई ट्रैफिक जाम भी नहीं था तो अच्छा था जर्नी अच्छा था हमारा, लेकिन वी गॉट वेरी टायर्ड तो इसीलिए यहाँ पे थोड़ी देर के लिए स्टॉप किया। पता नहीं ये वाला प्लेस कौन सा था, मुझे नाम भी पता नहीं है। तो आ, हमने यहाँ पे चाय पिया बिकॉज़ वो जगह बहुत ही ठंड था, ज़ोर का हवा चल रहा था वहाँ पे और मैंने सोचा कि आ, चाय पी लेते हैं तो हमने चाय पी लिया वहाँ पे। और यहाँ पे एक व्यू पॉइंट था, यहाँ पे सनसेट बहुत ही सुंदर लग रहा था। सनसेट का व्यू आप लोग देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है। यहाँ पे एक मंदिर था, शायद शिव जी का मंदिर था और यहाँ पे टूरिस्ट लोग बहुत ही आए हुए थे। तो फाइनली हम नीचे तक पहुँचे जहाँ पे Siliguri और गैंगटोक का रोड कनेक्ट होता है। तो यहाँ से तो Siliguri उतना ज़्यादा दूर नहीं है। तो गाइस आप लोग जो ये डैम देख रहे हो, ये वाला डैम है Teesta River का। यहाँ पे पानी का जो वॉल्यूम है बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया था बिकॉज़ ऑफ द flood. और ये देख के तो बहुत ही बुरा लग रहा था क्योंकि अगर ऐसा वाला डैम तीन चार होता तो ये वाला सिचुएशन नहीं होता। तो क्या करें, जो होना होता है वही होता है। This is very unpredictable, you know, we have no control over the weather और anything which is connected to the nature. तो फाइनली हम पहुंच गए Siliguri. रात भी हो चुकी है and we were very exhausted. तो हमने सोचा कि हम कुछ चाय पी लेते हैं क्योंकि जब मैं टायर्ड होती हूँ ना तब मुझे चाय का बहुत ही याद आता है। तो मुझे थोड़ा सा चाय पीना था बस ऐसे ही थकान मिटाने के लिए, but it was not that good. जो हम घर पे चाय बनाते हैं वो टेस्ट नहीं था। ऐसा ही होता है जब बाहर हम कुछ खाते हैं कुछ पीते हैं तो घर का जैसा स्वाद आना तो it's very impossible, you know. So now we are heading towards the airport because our flight is at 11 o'clock. तो दो घंटा पहले पहुंचना है एयरपोर्ट। तो एयरपोर्ट पे पहुंचने के बाद हमने सब सिक्योरिटी चेक इन सब करके now we are about to have breakfast क्योंकि होटल पे तो इतना जल्दी यू नो ब्रेकफास्ट सर्व नहीं करते हैं वो लोग। तो हमने सोचा कि कुछ यहीं पर ही खा लेते हैं। तो I took this veg patty and black coffee and two hours wait करने के बाद finally as you can see the IndiGo aircraft. You won't believe कि मैंने मैं आज फोर इयर्स के बाद इंडिगो का एयरक्राफ्ट देख रही हूँ and I was very excited and happy and emotional at the same time because this is the place where I used to work. तो हमारा टेक ऑफ भी हो गया और मैंने फ़्लाइट में ज़्यादा कुछ तो नहीं लिया बिकॉज़ जब मैं पहले you know when I used to work as a cabin crew in IndiGo Airlines I used to have this roasted almonds because मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आता था। तो मैंने वही ले लिया था, cashew nuts and almonds and masala tea is the best. तो हम फाइनली पहुँचे our destination which is Hyderabad. तो हैदराबाद में मुझे पहुँच के लगा था तो it's going to be very hot, लेकिन उतना ज़्यादा गर्मी भी नहीं था। The weather was pretty good और this is our room for four days. तो ये है हमारा रूम और मेरा और मेरा हस्बैंड का, और मेरा हस्बैंड का जो दोस्त है he is going to stay in separate room. तो हमने बिरयानी ऑर्डर कर लिया था, हैदराबाद में आके बिरयानी तो बनता ही है। तो खाना खाने के बाद हम लोग ने थोड़ा रेस्ट किया और रेस्ट करने के बाद now we are going out for some times. तो हम बाहर गए और हम जा रहे हैं जीवी के मॉल, जो यहाँ से बस टेन मिनट्स की दूरी में था। हम जहाँ पे रह रहे हैं वो है बंजारा हिल्स। बंजारा हिल्स से यू नो मार्केट एंड अब कहाँ कहीं पर भी जाओ वो बहुत ही नज़दीक पड़ता है, तो इसीलिए हमने वो जगह सेलेक्ट किया। और मॉल पे तो हम बस ऐसे ही घूमे थोड़ी देर के लिए and we plan to go for another place which is Hussain Sagar road. ये मैंने यूट्यूब में देखा था, यहाँ पे बड़ा सा एक लेक है जहाँ पे बुद्ध भगवान का एक स्टैचू है। और ये वाला जो वाइट कलर का आप लोग देख रहे हो वो है सेक्रेटेरिएट तेलंगाना का, जो कि बहुत ही बड़ा था। और ये वाला ये लेक है, ये लेक भी बहुत ही बड़ा है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग होते हैं, specially in the evening time. So we are going back to our hotel. तो गाइस आप लोग देखते रहो, मैं आप लोगों से मिलती हूँ दूसरा हैदराबाद का कुछ वीडियोस के साथ। तब तक के लिए thank you so much and bye bye.